Hello students, today we study of some type of square roots in which two numbers be multiplied or two numbers be divided. First we see question number 1. Evaluate square root of 441 upon 961. So, in this case, we have two square roots in which one is different. A upon B was different. A for a square root is different. And B for a separate. So, we also separate this. We also separate this. And, 961 to a square root. Now, what do we do in division method? We have two square roots. Division method, I have told you before. 441. This is a pair. And this is a single. Now, I will multiply by 4. 2 to 4. Here we go. Here we go. On top 4. So, now this is a pair. Next pair, we can know that this is a pair. Now, this is a pair. The pair will be plus, It is a pair. Multiply, and then we can tow. Plus. 2 to 4 is 4. Now, what do we do? Here we go. This is 4. This is 4. This is 4. 4 is 4. So, it is 4. 1 is 4. 1 will be 4. So, this is 1 and down. 1 will be 4. Now, it is 4. 1 will be 4. Now, this is 4. square root 21, दूसा नमबर था 961, अब इसका square root निकालेंगे, 961 का ये pair बना दिया, और ये single 9 दे गया, तो 9 का हुई जाएगा, 3-3 जा 9, यहां भी 3, यहां भी 3 और उपर भी 3, 3-3 जा 9, अब इसमें क्या करेंगे हैं, मिन दोनों को plus करके, नीचे लिखते हैं, जैसे यहां लिखा नीचे लिख दिया, और ये complete pair लिख लिया, 61, अब क्या रखें हम, 6 बन्जा 6, गनाया, तो 1, 1 और 1, तो 1 की multiply, 61 में करेंगे, 1 बन्जा 1, 16 जा 6, तो हमारा आगया, square root 31, 441 का तो आया, 21 square root, और 961 का आया, 31, तो ये इसका answer हो गया, इस पूरे का, ठीक है, इसको हमने division method से न ये तो है long division method, और इसको हम prime factorization method से भी निकाल सकते हैं, वो इस तरीके से हो जाएगा, उसमें, 441 और 961 दोनों के square root निकालने के लिए, पहले prime factor निकालेंगे, 441 का निकाला, तो 3 बन जा 3, 34 जा 12, 37 जा 21, 34 जा 12, 39 जा 27, 77 जा 49, 7 जा 7, इस तरीके से 961 को हम काट करके देखें तो ये किसी से नहीं कटेगा, ये लास्ट ली जाकर के 31 से कटेगा, किस से कटेगा, 31 से, तो 31 जा 93, और 31 जा 31, तो 31 से 31 बढ़ गया, तो कितना आगे 31 और 31, तो हमने इसके pairs लिख दिये हैं, ये prime factorization method है, इसके square root के अंदर लिखे, 33, 77, multiply में लिख दिया, ये 31 था, तो 31 इं से, 3 में से, एक 3 ले लिया, इस pair में से, 7 में से, 7 ले लिया, नीचे वाले में ये pair था, 31 ले लिया, तो 37 जा 21 अपन 31, यदि हम divide वाले method से करते हैं, तो भी same answer आता है, prime factorization method से करते हैं, तो भी same आता है, तो हम दोनों में से, जो भी method चाहें, उसको use कर सकते हैं, इसके बाद fraction है, अब इसको पहले हम square root निकालेंगे, इसका, तो square root लगाया, इसकी multiply इसमें करी, 169 बन जा 169, और 56 प्लस करा उसमें, तो कितना गया, 225, ये तो आते ही होंगे solve करने, new mix fraction है, upon क्या गया, 169, अब दोनों पर अलग-अलग square root लगा लिया, इस पर अलग लगा दिया, इस division method से ही मैंने यहां निकाला हुआ है, तो ये pair बन गया, ये 2 रह गया, तो 1 बन जा 1, 1, 1, 1, इहां लिखेंगे, और multiply करके, 1 बन जा 1, 25 फिर नीचे आ गया, और 1 और 1 और 1 दोनों को plus करके 2, ठीक है, अब plus करा, अब इसके याद इसको छुपा लेंगे, और इससे करेंगे, 2, 6 जा 12 तो जाद हो जाएगा, तो हम क्या लेंगे, 2, 5 जा 10, क्या लेंगे, 2, 5 जा 10, तो 5, 5, 5, 5, 5, 5 जा 25, 2 बचा, 5, 2 जा 10 और 2, 12, तो कितना आ गया answer, 15, इसके बाद वो यहां लिख दिया, इसके सामने 15, इसके आद 169 का निकाला हमने square root, तो 169 का square root निकालने के लिए हमने क्या करा, वो pair बनाए, यह pair और यह pair, 1 बन जा, 1 बन जा, 1 और यह उपर answer आगया, 1, फिर इसके बाद 69 पूरा pair ले लिया, क्या ले लिया, पूरा pair ले लिया, इसके बाद 69, तो हमने क्या करा, इन दोनों को plus करा, 1 और 1, 2, और अब इसको इस से divide करके देखेंगे, 2, 3 6, 3 आया, तो 3 यहां लिखा, यहां भी 3, यहां भी 3, इस 3 की multiplying दोनों में करेंगे, 3, 3 जा 9, 3, 2 जा 6, तो answer कितना आगया, 13, 169 का square root कितना आगया, 13, वो हमने इसके सामने लिख दिया, तो इसका answer कितना आगया, पूरे का, इसका answer आगया, 15 upon 13, एक question और देखिए, यह multiply वाल हैं, और अलग-अलग है, तो उनको मिला करके उनके उपर भी लगा सकते हैं, यह condition के according set करते हैं, ठीक है, तो अब हम यहां question देखते हैं, तो यहां पर, इसमें क्या है, इसमें हमारा है, find the value of square root 45 into 20, ठीक है, तो 45 upon 20, 45 into 20 है, तो इन दोनों का square root के लिए हम क्या करेंगे, दो कि 45 का भी square root नहीं निकल सकता, 20 का भी निकल सकता, वो points में आएगा, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको करने के लिए prime factorization method का use करेंगे, किस method का, prime factorization का, तो हमने क्या करा, इन दोनों को एक साथ ले लिया square root में, अब हमने इन दोनों के prime factor निकाले, यह रहे, prime factor, 45 का निकाला यह, तो 3 बन जा 3, 3, 5 जा 15, फिर 3 से करा, 3, 5 जा 15, 5 बन जा 5, इस टाइप के जो questions हो, उसको आप prime factorization method से solve करके देखना है, यदि यह perfect square number नहीं हो तो, ठीक है, तो prime factorization method से हमने कर रहे हैं, अब इसके आप 20 को करा, तो 2, 10 जा 20, 2, 5 जा 10, 5 बन जा 5, तो इसके factors आगई, हमने factor इनके नीचे लिख दिये, 45 के कौन से थे, 3, 3, 5, 3, 3, 5, multiply में कर दिया, इसके बाद है, multiply लगा दिया, इसके कौन कौन से थे, 2, 2, 5, तो 2, 2, 5 भी लगा दिये हमने, ठीक है, अब हम इसको arrange कर लेंगे, इसको arrange कैसे कर लेंगे, 2, 2 तो हमने एक साथ ले लिये, फिर 3, 3 ले से एक-एक ले लेंगे, 2 ले लिया, यहां से 3 ले लिया, यहां से 5, अब इनकी multiply करी, 2, 3 जा, 6, 6, 5, जा 30, तो इस तरीके से यह इसका answer आगया हमारा 30, ठीक है, इस case में mostly हम prime factorization method का use कर लेते हैं, जिससे में easily पता चिल जाती है, इसका देखिए एक division में, इसमें ऐसा हो जा जाता रहेगा, तो इस case में हम क्या करते हैं, दौनों के उपर square root ले ले लिया, और prime factorization में के थूरू इसके factor निकाल लिये, 80 के factor निकाले हमने, तो 80 के निकाले, 24 जा 80, 22 जा 4 और 0, 22 जा 4 और 0, 25 जा 10, 5 जा 5, इसके factor आए यह, तो हमने square root लगा कर इसके factor लिग दिये, 22, 22, 22 और 5, ठीक है, आप हमने 405 के निकाले, 405 के, 405 के निकाले, 3 बन जा 3, 33 जा 9, 35 जा 15, 53 से काटा, 34 जा 12, 35 जा 15, 3 बन जा 3, 35 जा 15, 35 जा 15, 35 जा 15, 5 जा 5, यह factor आ गए 405 के, यह factor हमने यहां लिखे, 33, 33, 33, 33, 33, और 5, यह इस तरीके से लिखे हुए थे, तो हमने क्या करा, इसको हम, इसको हम square root एक साथ लगा लेंगे, ठीक है, यह हमने यहां पर लगा लेते हैं, इसको हम एक साथ लगा लेते हैं, इसको है स्क्वार रूट हम एक साथ लगा लेते हैं, यहाँ पर भी हमने उपपर एक साथ लगाया हुआ था, तो हमने इसका स्क्वार रूट लगाया, एक साथ, ठीक है, तो यह आ गया हमारा इस टाइप से, यह square root लगा है ना, square root में क्या हुआ हुआ हमारा यह 5 से तो 5 cancel हो गया ठीक है, और उसके बाद यह pair बचे थे तो यह square root का sign हट जाएगा जब square root का sign हटेगा तो इस pair में से 2 आ गया इस pair में से भी 2 आ गया ठीक है, अब इस 3 वाले pair में से 1 3 आ गया सही, अब इन दोने के multiply कर देंगे 2 2 जा 4 और 3 3 जा 9 इस तरीके से हम यह जो हमारे square root के हैं इसको solve कर सकते हैं क्या करा इसमें, दोनों में अलग-अलग था हमने दोनों के उपर single square root लिया दोनों के factors निकाल लिये यहाँ पर हमने दोनों के factors निकाल लिये तो इस तरीके से हम square root के questions को solve करेंगे ठीक है, thank you very much and have a nice day